आपका स्वागत है आज हम एक नए रेसिपी बनाएंगे जो हम लोग बच्छवन में खाते थे कचवडियां एक रुबई की एक कचवडियां मिलती थी तो आज हम हरी मटर से वही कचवड़ी बनाएंगे तो चली अपनी रेसिपी शुरू करते हैं वीडियो पूरी देखेगा यह माने लासून ले लिया है छील के 15-20 है यह तीन हरी मिर्च यह तीखा वाला है और एक पिंच तक अद्रक एक इंच का और हम इसे पीस लेंगे और ह इसे देखे इसी तरह ही पीज़ना है तो हम इसमें डालेंगे हरी मटर दो कप तक मैंने मटर लिया है बीना पानी डाले ही और रूख-रूख के पीज़ना है हम इसे दो बार में पीस लेंगे कैसे दिखे इसी तरह इस्तरह ही पाना है आई बनाना है कि इसको या बचा हुआ i मुख ज़िए पीज बीज़ना है मटर पेस गया है तो आप मटर मिठा वाला च्ट प करके मटर को देख लेना कि मीठा है कि नहीं कि इस कचवड़ी में मीठा ही मतर लगता है अब खाने में टेस्ट आता है तो आप मीठा मतर ही लेना है तो चलिए स्टफिंग बनाना सुरू करते हैं करें चड़ा दिया है कि चमल देशी घी डाल देंगे कि इस टफिंग को देशी घी में बनाने से बहुत बढ़ना टेस्ट आता है आप किसमें बनाना पसंद करते हैं तेल या घी में कमेंड करके जरूर बताएं एक पिंच ही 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 हुआ करी पत्ते आपके पास हरा हुआ हो करी पत्ता तो आप हो हरा डाल दीजिए मेरे पास सुखा हुआ था तिल दो चम्मच नारियल का बुरादा यह आप जरूर डालें कि इससे बहुत बढ़िया है टेस्ट अफ लेवर आता है चमच हल्दी धनिया पाउडर दो चम्मच तक एक चमच लाल मिर्च यह तिखा नहीं होता है टेस्ट भी आता है अब बैंडिंग भी अच्छे से हो जाती है ताकि जो भी नमी अगारा रहे तो यह एक्सौर्व कर लेता है बेशन को डालने का यहीं मकसद है अब बैशन को अच्छी तरह भून लेंगे अब खुसबुगाने तक अब अब बैसन भून चुका है बहुत ही बढ़िया खुसबुगा रही वेशन की इसी में मटट डाल देंगे जमने पीछे थे और ही पीशना है महीं पेश्ट नहीं बनाना है नहीं तो स्वाद बढ़ इसे भी अच्छी से भून लेंगे मसालों के सांद दो से तीन मिनट लगेगा क्योंकि मसाला हमारा भूना हुआ है मटर को ही पकाना है तो इसा हुआ है जल्दी से पक जाएगा इसे ढख कर पका लेंगे मटर पक गया है इसे थोड़ा सा नमक डाल देंगे साधी के निमसाल यह चमच तक कसूरी में थी है यह गुर्ड थोड़ा सा डालेंगे साध के लिए यह आप चीनी का पाउडर में डाल सकते हैं पाभाजी मसाला यह चमच अच्छे से मिक्स कर लेंगे लीबू का रस लीबू की रस की जगह आप अमचूर पाउडर डाल सकते हैं और पाभाजी मसाले की जगह आप कीचन की मसाला या गरम मसाला डाल सकते हैं मसाले पक गए हैं तोड़ी से काजू के टुकड़े लिया हैं और थोड़े से किसमिस यह अप्शनल हैं आपके पास हो तो डाल दीजिए हैं के श्टफ ही मां लिबन के रेडी हो गई है फ्रेंट्स का चोड़ी के लिए आठा ले लिया है तो अधा मैदा और आठा यह ईंटा ले सकते हैं मैं हेल्दी बना रही है इसलिए यहूं के आटा लिया है मैंने एक चम्मा चजवाइन इसे में क्रस्ट करके डाल रही है इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है कचोरी में नमक अपने स्वाथ के अलुसाथ डालें कि अपने सब्सक्राइब करें तक गीव डालेंगे गीव का मायन देने से बहुत ही बढ़िया खस्ता बनता है पचोरी बेसन डालेंगे इसमें लिया है बेसन को अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे बस इतना ही मुएन होना चाहिए कि आटा बंद सकें पाइन डालके आटा को गोथ लेता है नावर पाने लिया है सथा आटा गोथेंगे नरम नहीं लगाना है आटा को आटा को रिष्ट के लिए रख देंगे नहीं ज्यादा हाड है नहीं ज्यादा साफ्ट है आटा को रिष्ट के लिए रख देंगे नहीं ज्याद कर देंगे नहीं ज्याद कर रहा है तक तक हम चटनी बना लेते हैं कि मैंने अधर रख लिया है लेकिन जितक आया मिर्च दो लाशन की कलिया है हारी धन्य है कि यह अलू भुजिया नम्कीन यह दो ही दो चम्मस तक लमक पने साथ के अनुसान हमारी चटनी बनके त्यार हुए है क्रीमी सा यह देखें तो हमें इसी तरफ का चटनी चाहिए था खट्टे के लिए थोड़ा सा नीबू भी दाल सकते हैं हुआ है थोड़ा सा नीबू का जूज डाल दे रही हुए हुआ हुआ है कि अधि तयार है है हुआ है हुआ है है ज़िए आटा से लोगे बना लेते हैं छोटी छोटी चोटी ज़ब इसे बेल लेंगे देल आप देल लगा लेंगे थारा सफीर बनानी है अब देल लेते हैं इस तरह से दे सकते हैं इसके थेल इस तरह से ही बनानी है कडाई रख दिया तेल गरम हो रहा है इस तरह से मैंने इस्टफ की गोलिया बना ली है तो इसे भणने में आसाली होती है कि यह कि अ रही है तो और रहा है रुटी है तो रही है तो आदी को आया है तो प्रोड़ी है तो इसी आंटा डाल के चेक कर लेंगे, तेल बढ़िया गरम हो गया है, चलिए अब कचोरियों को डाल देते हैं, अब कचोरियों को डाल देते हैं, बॉल्डन होने तक, चलिए इनको निकाल देते हैं, कचोरियों के त्यार हैं, तो चलिए खोल के आपको दिखाते हैं, कितनी खस्ता हैं कचोरियों को बनाएं, और इंज्जॉय करें, इसके साथ मैंने चट्नी बनाई है, तो आप चट्नी के सांथ भी खा सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं, अगर वीडियो अच्छे लगे हैं, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, थेंक यू,